Hello friends, welcome to my channel one information. दोस्तों, शुक्राणु का सफ़र महिला के भीतर किन रास्तों से होकर और कितनी कठिनाई भरा होता है, इस सफ़र को पार करने में कितनी चुनौतियों का सामना करना पड़ता है और कितना समय लगता है शुक्राणु को अंडाणु से मिलने में, ये जानने के लिए वीडियो को ज़रूर देखिए एंड तक बिना स्किप किए। दोस्तों, जब कोई पुरुष और स्त्री संबंध बनाते हैं तो पुरुष में पाँच करोड़ से पंद्रह करोड़ तक शुक्राणु पैदा होते हैं, जिनमें से कुछ ही शुक्राणु आखिरी पड़ाव तक पहुँचने में कामयाब हो पाते हैं, लेकिन विजेता केवल एक ही होता है। तो करोड़ों शुक्राणु एक अंडाणु से मिलन के लिए जब सफ़र पर निकलते हैं तो शुक्राणु कोशिकाएँ जो कि मात्र ज़ीरो दशमलव छह पाँच पाँच मिलीमीटर लंबी होती हैं, योनि से गर्भाशय ग्रीवा यानी कि सर्विक्स की तरफ़ तैरना शुरू कर देती हैं। लेकिन ये आसान नहीं होता है। इन कोशिकाओं को राह में कई चुनौतियों का सफ़र तय करना होता है, क्योंकि केवल एक शुक्राणु ही अंडाणु के साथ मिलन कर पाता है, इसलिए ये रेस जारी रहती है। पहले तो उन्हें शुरुआत के रास्ते में ही बचना होता है और ज़्यादातर यही रास्ते में खत्म हो जाते हैं। सर्विक्स से आगे का ये रास्ता गर्भाशय तक का होता है और गर्भाशय तक पहुँचने से पहले उन्हें कई बंद रास्तों की भूल भुलैया से बचना होता है। रास्ते में उनको खत्म करने के लिए तैयार सफ़ेद रक्त कोशिकाएँ भी होती हैं। इसके बाद आखिर में कुछ बची हुई कोशिकाएँ यानी कि शुक्राणु गर्भाशय से होते हुए फैलोपियन ट्यूब्स तक अपनी यात्रा तय करते हैं और सबसे फास्ट तैराकी शुक्राणु फैलोपियन ट्यूब में अंडाशय से जारी अंडे से मिलता है और शुक्राणु कोशिका महिला के अंडे को निषेचित करता है। तो यही प्रजनन यानी कि गर्भवती होने का पहला कदम होता है। इस पूरी दूरी को जो कि पाँच से छह इंच तक की होती है, इस दूरी को तय करने में शुक्राणु को लगभग एक से दो दिन तक का समय लग जाता है। पर रास्ते में इतनी कठिनाई होती है कि शुक्राणु का अंडे तक पहुंचना आसान नहीं होता है और पहुंच भी जाए तो अंडे के भीतर नहीं जा पाता है। इसलिए ओव्यूलेशन बेस्ट टाइम होता है, क्योंकि इस ड्यूरेशन में अंडा फर्टाइल होकर शुक्राणु का इंतज़ार कर रहा होता है, जिससे महिला के प्रेग्नेंट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। तो दोस्तों, ये थी जानकारी कि शुक्राणु किन किन रास्तों से होकर अंडाणु से मिलता है और कितना समय इसे पूरी दूरी को तय करने में लगता है। दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन को हिट करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। Thank you, bye bye.